गुड मॉर्निंग, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। दोस्तों आज है सात जून, दिन रविवार का। शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज़। सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप UP PCS 2020 के एस्पायरेंट हैं तो आपके लिए एक बहुत ही ज़रूरी सूचना है। बहुत सारे अभ्यर्थी हैं, लगभग अट्ठारह हज़ार अभ्यर्थियों के जो photo और signature हैं वो मानक के अनुरूप नहीं है, तो उनकी एक लिस्ट जारी की गई है इस समय वेबसाइट पर। और वेबसाइट पर ये जो लिस्ट है इसमें ये बताया गया है कि अभ्यर्थियों के photo या signature में किस पर प्रॉब्लम है और इसके लिए उन्हें करेक्ट करने के लिए लास्ट डेट दी गई है 12 जून। तो 12 जून तक अगर आप मतलब इसमें आवेदन किए हुए हैं तो आप 12 जून से पहले पहले, मैं तो कहूँगा कि आज ही विजिट कर लीजिए, अपना नाम चेक कर लीजिए। अगर आपका नाम है इस लिस्ट में तो आपको जो है तुरंत अपने photo और signature को इम्प्रूव करना है। एक्चुअली में photo और signature जो है वो सही अनुपात में न होने की वजह से ज़्यादातर जो है वो रिजेक्शन लिस्ट में है। हालाँकि मैंने आप लोगों को बताया था फ्रेंड्स कि किस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही सही अनुपात में photo और signature को बना सकते हैं। और अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा था तो link मैं दे दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर आप देख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर इस बार जो है पीसीएस के अट्ठारह हज़ार से अधिक आवेदनों में गलती पाई गई है और पहली बार ऐसा हुआ है कि इतने अधिक आवेदनों में त्रुटियां पाई गई हैं। कहीं ना कहीं इसकी जो एक मुख्य वजह है वो लॉकडाउन मानी जा रही है, जिसमें साइबर कैफ़े जो थे वो काम नहीं कर रहे थे। अभ्यर्थियों ने ज़्यादातर अपने अपने मोबाइल फ़ोन से ही आवेदन किया है और यही वजह रही है कि मतलब बड़ी संख्या में ऐसी त्रुटियां जो हैं वो मिल गई हैं। तो कुल मिला के सात हज़ार पाँच सौ चार यानी कि पचहत्तर सौ मामले में हस्ताक्षर जो है वो आड़े तिरछे या गलत हैं, हस्ताक्षर स्पष्ट नहीं है। पाँच हज़ार आठ सौ सड़सठ यानी कि छः हज़ार मामलों में photo सही नहीं है और चार हज़ार आठ सौ बयासी मामलों में, लगभग पाँच हज़ार मामलों में photo निर्धारित जो प्रारूप है उस पर नहीं है। तो इसको करेक्ट करने का अवसर भी दिया गया है। पहली बार ऐसा हुआ है जब लास्ट डेट बीत जाने के बाद भी आपको डेट दी गई है कि photo और signature को सुधार लें आप लोग, ठीक है। तो पीसीएस 2020 के लिए आवेदन की प्रक्रिया जो है ये चार जून को पूरी हो गई है। कुल पाँच लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छियानवे अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है और जिनमें से अट्ठारह हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों के आवेदन में हस्ताक्षर एवं photo संबंधी त्रुटि है। पहली बार पीसीएस परीक्षा के आवेदन में इतने बड़े पैमाने पर गड़बड़ी मिली है। तो कोई बात नहीं, फिलहाल इसको सुधारा जा सकता है। परीक्षाओं के दौरान हस्ताक्षर और photo में गड़बड़ी के कारण ही फर्जी अभ्यर्थियों के शामिल होने की आशंका होती है। तमाम मामले भी सामने आए हैं जब इन्हीं गड़बड़ियों की आड़ में वास्तविक अभ्यर्थी की जगह कोई दूसरा अभ्यर्थी परीक्षा देते हुए पकड़ा गया। तो इस प्रकार की भी गड़बड़ियां आ रही हैं। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि एक ऐसा मामला सामने आया है जहाँ पर एक ही जो है मतलब फर्जी शिक्षिका थी, उसने बहुत सारे विद्यालय में करवा रखा था अपना अप्रूवल, ठीक है, और खूब पैसे कमा रही थी। तो जो लोग होते हैं गड़बड़ी करने वाले, वो तरह तरह के रास्ते जो है वो खोजते रहते हैं, लेकिन ऐसे लोग अगर पकड़ में आते हैं तो इनको भाई नज़ीर बना देना चाहिए ताकि आने वाले जो लोग हैं वो इस प्रकार की गड़बड़ी ना कर सकें। और देखिए, अभिलेख सत्यापन की प्रक्रिया में शामिल हुए 94 परसेंट अभ्यर्थी, बात यहाँ पर हो रही है R O A R O दो हज़ार सत्रह के चयनितों की। तो कुल मिला के 94 परसेंट जो अभ्यर्थी थे वो सत्यापन करवा चुके हैं। इनको अब जल्द ही नियुक्ति की संस्तुति मिल जाएगी शासन से। आयोग ने दो चरणों में R O A R O के चयनित अभ्यर्थियों के अभिलेखों का सत्यापन किया। पहले चरण में 27 एवं 28 मई को सत्यापन के लिए इक्यासी अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। इनमें से चौहत्तर अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे, जिनका चयन यूपीपीएससी और राजस्व परिषद के लिए हुआ है। दूसरे चरण में उत्तर प्रदेश सचिवालय के लिए आर ओ ए आर ओ के पद पर चयनित पाँच सौ बयासी अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। इनमें से पाँच सौ अड़तालीस चयनित अभ्यर्थी अभिलेख सत्यापन के लिए आयोग पहुँचे हैं, जबकि चौंतीस अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे हैं। तो हालाँकि इनको भी मौका मिलेगा क्योंकि ये पहले ही शर्त लगा दी गई थी। और इसी के साथ आपको बता दें कि जो स्टे लगा हुआ है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में उत्तर माला प्रकरण पर, और सरकार उसके खिलाफ डबल बेंच में अपील, जो स्पेशल अपील है वो दायर कर दी है। तो उस पर जो अगली सुनवाई यानी कि हियरिंग होनी है वो कल यानी कि सोमवार को होगी। और जस्टिस पंकज जायसवाल और जस्टिस दिनेश कुमार सिंह की बेंच में ये विशेष अपील जो होगी वो सुनी जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, अगर बहुत जल्दी ये भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं होती है तो ये काफ़ी लंबे समय तक अटक सकती है। फिलहाल टीईटी धांधली से जुड़े सरगना के तार उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती पास कराने के नाम पर फर्जीवाड़े में पुलिस ने कई और खुलासे किए हैं, यानी कि शिक्षक भर्ती परीक्षा पास कराने वाले गिरोह के पकड़े जाने के बाद जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, मामले में चौंकाने वाली जानकारियां सामने आ रही हैं। जांच में यह भी पता चला है कि गिरोह का सरगना के एल पटेल पाँच महीने पहले हुई टीईटी में धांधली की कोशिश में गिरफ्तार नकल माफिया चंद्रमा यादव और संजय सिंह के संपर्क में भी था। ऐसे में इस बात की भी आशंका है कि इस गिरोह ने टीईटी में भी सेंधमारी की हो। ऐसे में पुलिस सेल में बंद चंद्रमा और संजय से भी पूछताछ की तैयारी हो रही है। सोरांव पुलिस ने दो दिन पहले शिक्षक भर्ती परीक्षा पास कराने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया था और सरगना समेत सात लोगों को पकड़ा था। दूसरे दिन राजापुर निवासी ललित त्रिपाठी को हिरासत में लिया गया। सूत्रों के मुताबिक ललित ने बताया कि टीईटी में सेंधमारी करते पकड़े गए संजय सिंह उर्फ गुरुजी और धूमनगंज निवासी चंद्रमा यादव उसके संपर्क में थे और के एल पटेल से उसकी मुलाकात उसने जो है कराई थी। बता दें, टीईटी में नकल कराने की कोशिश में जुटे इस गिरोह के कुल सात सदस्यों को गिरफ्तार किया गया था। गिरोह के सदस्यों ने कबूला था कि उन्होंने करीब 200 अभ्यर्थियों से दो से पाँच लाख रुपए तक में सौदा किया था। शिक्षक भर्ती परीक्षा पास कराने वाले गिरोह के सरगना के एल पटेल के जनवरी में पकड़े गए चंद्रमा व संजय सिंह के संपर्क में होने की बात सामने आने पर टीईटी में भी सेंधमारी की आशंका जताई जा रही है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक जिस तरीके से मामले में रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं, वह किसी बड़ी धांधली के संकेत दे रहे हैं। और इसी के साथ दो अभ्यर्थियों के भी पकड़े जाने की चर्चा है। शिक्षक भर्ती परीक्षा पास कराने वाले गिरोह को भी जाँच के दौरान दो अभ्यर्थियों को भी हिरासत में लिए जाने की चर्चा रही। अभी कहा जा रहा है कि जाँच के दौरान दोनों अभ्यर्थियों का गिरोह के सदस्यों के बीच लेन देन की बात सामने आई है। हालाँकि एसएसपी किसी व्यक्ति को हिरासत में लेने से इनकार करते रहे। उनका यह जरूर कहना था कि कुछ सूचनाएँ मिली हैं जिसकी पुष्टि अभी बाकी है। और इसी क्रम में नैनी स्थित इंटर कॉलेज का कर्मचारी भी हिरासत में है। इस परीक्षा के लिए नैनी स्थित इंटर कॉलेज में बनाए गए केंद्र के भी बहुत से अभ्यर्थी इस गिरोह के संपर्क में थे, जिसके बाद पुलिस ने कॉलेज के एक कर्मचारी को हिरासत में लिया है। और इस कॉलेज में बने केंद्र में परीक्षा देने वाले बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका शिक्षक भर्ती परीक्षा में न सिर्फ चयन हुआ बल्कि उनके प्राप्तांक भी खूब हैं, बहुत अधिक हैं। और इसी तरह फ्रेंड्स एक बड़ी खबर निकल के आ रही है सोशल मीडिया में। जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि सोशल मीडिया में सही और गलत अफवाहें, हर तरीके की अफवाहें मौजूद हैं। तो यहाँ पर एक बड़ी खबर है, जातिवार आंकड़े प्रसारित करने पर एफआईआर। तो बेसिक शिक्षा परिषद ने उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में सोशल मीडिया पर चयनित अभ्यर्थियों के जातिवार भ्रामक आंकड़े प्रसारित करने के मामले में यूपी पुलिस की लखनऊ स्थित साइबर सेल में शिकायत दर्ज कराई है। परिषद के उप सचिव अनिल कुमार ने आरोप लगाया है कि कुछ असामाजिक तत्व सोशल मीडिया पर चयनित अभ्यर्थियों के जातिवार आंकड़े जारी कर अभ्यर्थियों को भ्रमित कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि परिषद ने भर्ती का परिणाम जारी करने में आरक्षण की नियमावली का पूरी तरह पालन किया है। परिणाम एनआईसी द्वारा तैयार सॉफ्टवेयर से जारी किया गया है। और 48 घंटे में इटली के बाद अब स्पेन को पीछे छोड़ भारत जो है दुनिया का पांचवा सबसे संक्रमित देश बन गया है। फ्रेंड्स, तो सबसे अधिक आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। जॉन हॉपकिंस विश्वविद्यालय के मुताबिक भारत में शनिवार रात तक दो लाख पैंतालीस हजार छः सौ सत्तर मरीज हो गए हैं। देश ने 48 घंटे में आश्चर्यजनक रूप से इटली और स्पेन को पीछे छोड़ दिया है। अब भारत से आगे केवल अमेरिका, ब्राजील, रूस और ब्रिटेन ही हैं, तो इनको भी पीछे न छोड़ना पड़े। आप लोग प्रयास करिए, नहीं तो कुछ मामलों में टॉप कर जाना ये बहुत ही अधिक विडंबना वाली बात हो जाती है, ठीक है। तो हर जगह आगे रहना ठीक नहीं होता है। तो ये थी आज की सारी update. Thank you so much for listening. Video पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।